हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, धमाकेदार आईटी कंपनी जिसने अपने धमाकेदार क्वार्टर सेकंड के नंबर पेश किए हैं, ठीक है, और उसके साथ साथ आप देख रहे होंगे कि सभी आईटी कंपनियों में गिरावट हो रही है, ठीक है, चाहे आप मिड कैप कंपनी की बात करो या लार्ज कैप कंपनी, तो ये कंपनी में भी काफ़ी बड़ी गिरावट हो रही है। लेकिन इस गिरावट का किस प्रकार से मौका उठाएं दोस्तों, फ़ायदा उठाएं दोस्तों, ये हम इस वीडियो में कवर करने वाले। क्यों? क्योंकि आप क्वार्टर सेकंड का जब नंबर देखोगे तो आपको पसंद आ जाएगा और साथ में डिविडेंड भी दिया है, उसका रिकॉर्ड डेट भी आप लोगों को बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप लोगों के लिए हमारा Profit guru की क्लास चैनल का लिंक दिया हुआ है, जाइए फटाफट से उस चैनल को विजिट करिए, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे दोस्तों आप लोगों के लिए वहाँ पर बेहतरीन इंट्राडे का टिप्स वाला जो वीडियो है वो लाया जाता है, ठीक है, और आज भी अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए अब चलते हैं उस कंपनी की ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर हम आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ डिविडेंड, ठीक है, second interim dividend and record date. अब इंटरिम डिविडेंड का प-, मतलब तो आप लोगों को पता होगा हमेशा, फाइनल डिविडेंड मतलब एक बार, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो द कम द मतलब फेस वैल्यू जो है वो दस रुपये की है और जो सेकंड इंटरिम डिविडेंड का जो प्राइस है वो तेरह रुपये, मतलब एक शेयर के ऊपर तेरह रुपये का डिविडेंड एक अच्छा खासा आप बोल सकते हो, ठीक है। रिकॉर्ड डेट बताई गई है दोस्तों कंपनी की तरफ से, the board, the board has fix November eight record date. क्या रिकॉर्ड डेट है दोस्तों? आठ नवंबर के दिन की, मतलब ज़्यादा दिन भी नहीं बचे हुए हैं, ठीक है। मतलब रिकॉर्ड डेट है तो एक्स रिकॉर्ड डेट होगी दोस्तों सात नवंबर को, मतलब छः तारीख तक आप लोगों को स्टॉक को परचेज करना है, जब जाके आप लोग ये तेरह रुपये का जो डिविडेंड है वो मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये डिविडेंड तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा न्यूज़ है, ठीक है, चाहे स्प्लिट हो बोनस हो, ये तो सब अच्छा रहता है ये शेयर होल्डर के लिए। आप शेयर होल्डर के लिए देखते हैं दोस्तों क्वार्टर सेकंड का नंबर कैसा देखने को हमें मिल रहा है। कंपनी तो अच्छी है, क्या उस प्रकार से उसने रिजल्ट पेश किए या नहीं, ये हम देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है। कंसोलिडेटेड वाला इसलिए देखते हैं दोस्तों क्योंकि आपको पता है देश और विदेश दोनों का रेवेन्यू यहाँ पर दिखता है, ठीक है। स्टैंड अलोन वाला जो रहता है उसमें देश का ही दिखता है खाली। अब देखिए मिलियंस में ये वैल्यूएशन है, ठीक है। तो अगर मुझे रीड करने में कुछ ऊपर नीचे हो जाए, करोड़ या लाख ऐसा कुछ निकल जाए या हज़ार, तो माफ़ करिएगा, ठीक है।
और दोस्तों यहाँ पर बता देता हूँ आपको पहले एकदम रो, सितंबर 20, जून 21, सितंबर 21, ठीक है, quarter second, quarter first, quarter second, ठीक है, एक साल पहले का, तीन महीने पहले का और अभी का, ठीक है, पूरा क्लियर कर दिया आप लोगों को। तो अब हम देख लेते हैं दोस्तों सबसे पहले रेवेन्यू फॉर ऑपरेशन, मतलब कंपनी का जो मेन बिजनेस है वहां से कंपनी ने क्या रेवेन्यू निकाला है, कितना, पंद्रह हज़ार छः सौ चौरानवे का, कितना, पंद्रह हज़ार छः सौ चौरानवे का, ठीक है, जो हमको दोस्तों जून क्वार्टर में देखने को मिला था चौदह हज़ार छः सौ सोलह का, ठीक है, और सितंबर 2020 में देख ले देखने को मिला था दोस्तों ग्यारह हज़ार पाँच सौ सैंतीस का, ठीक है। ये अभी नंबर की शुरुआत है। और सबसे पहली बात तो दोस्तों ये कंपनियां दोस्तों कोरोना का बहाना भी नहीं मार सकती, ठीक है, कि एक पेंडेमिक आ गया था, सेकंड वेव आ गई थी, थर्ड वेव का डर था, ये और वो, मतलब बहुत वगैरह वगैरह वाले बहाने रहते हैं, ठीक है। ये कंपनियां नहीं मार सकती क्योंकि ये IT कंपनियां हैं। अब अदर इनकम देखेंगे तो उतना कोई ऊपर नीचे परफॉर्मेंस नहीं है अदर इनकम में, ठीक है। तो टोटल इनकम को अगर देखें तो पंद्रह हज़ार सात सौ इकहत्तर का परफॉर्मेंस है, ठीक है। नंबर है, जून में थे ये दोस्तों चौदह हज़ार सात सौ सतहत्तर, ठीक है, और सितंबर बीस में थे ग्यारह हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। अब मैं इसको क्वार्टर टू क्वार्टर कंपेयर करता हूँ तो हज़ार पॉइंट आप बोल सकते हो, हज़ार पॉइंट का जंप है, ठीक है। और यहाँ पर अगर देखें तो लगभग दोस्तों बयालीस सौ पॉइंट का जंप है, मतलब अगर देखा जाए तो एकदम खतरनाक नंबर हमें देखने को मिल रहा है क्वार्टर टू क्वार्टर भी, ठीक है, और ईयर ऑन ईयर भी। अब चलते हैं दोस्तों एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस मतलब खर्चा, ठीक है। अब खर्चे में तो बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, financial cost, employee benefit expenses, ठीक है, अदर खर्चा कंपनी का, मेंटेनेंस चार्ज और बहुत सारे खर्चे, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये प्रॉफिट है इस क्वार्टर में, ये खर्चे की पूरी लिस्ट है और खर्चा टोटल मिला के कितना हुआ है तेरह हज़ार सात सौ दस का, कितना तेरह हज़ार सात सौ दस का इस क्वार्टर में, ठीक है। जून क्वार्टर में दोस्तों कितना हुआ था तेरह हज़ार एक सौ पैंतालीस का और सितंबर 2020 में हुआ था दोस्तों दस हज़ार इक्यावन का। प्रॉफिट बढ़ा है तो थोड़ा सा खर्चा भी बढ़ा है। क्वार्टर टू क्वार्टर देखेंगे, ईयर टू ईयर देखेंगे, खर्चा बढ़ा है, क्योंकि दोस्तों कंपनी क्या करती है, कोई सी भी कंपनी हो, ए से लेके जेड तक कोई से भी सेक्टर की, ठीक है, खर्चा बढ़ता है, क्योंकि कंपनी को दोस्तों रेवेन्यू निकालने में खर्चा तो बढ़ाना पड़ता है, तभी तो दोस्तों हमें आगे परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिलता है। तो कंपनी के हाथ में दोस्तों नेट प्रॉफिट ये निकल के आया। इसमें दोस्तों एक्सपेंसेस आइटम जो इंपॉर्टेंट पॉइंट रहता है, जो आप लोगों को कोई नहीं बताता, वो बिल्कुल भी ऐड नहीं है। आप यहाँ पर देख सकते हो ये खाली रो देखने को मिल रहा है। तो जो नेट प्रॉफिट है वो है, लेकिन अभी तो गवर्नमेंट अपना हिस्सा लेके जाएगी, गवर्नमेंट कहेगी तुमने इतना पैसा कमाया मेरे को देके जाओ, ठीक है, तो गवर्नमेंट उसका टैक्स लगा रही है। अब गवर्नमेंट का टैक्स इतना कटा, ठीक है, और कंपनी के हाथ में जो नेट प्रॉफिट है वो बचा दोस्तों सोलह पंद्रह, मतलब दोस्तों सोलह सौ पंद्रह का प्रॉफिट बचा है, ठीक है।
ये हो सकता है दोस्तों मिलियंस में तो इसको मैं 16 करोड़ पढ़ दूँ, ठीक है, 16 करोड़ का कंपनी को शायद प्रॉफिट है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों तेरह बारह मतलब दोस्तों तेरह करोड़ का यहाँ पर प्रॉफिट है और यहाँ पर बारह बाईस मतलब यहाँ पर बारह करोड़ का प्रॉफिट है। तो आप खुद ही देख सकते हो सोलह वाली स्टेज, बारह वाली स्टेज और तेरह वाली स्टेज, मतलब क्वार्टर टू क्वार्टर कंपेयर कर लो, ईयर टू ईयर कंपेयर कर लो, बहुत ही शानदार नंबर देखने को मिल रहा है। फिर भी स्टॉक में दोस्तों गिरावट देखने को मिली, क्यों? क्योंकि पूरा आईटी सेक्टर ही दोस्तों हमें गिरते देखने को मिल रहा है। खैर एक पर्टिकुलर इन अकेले स्टॉक की दिक्कत नहीं है दोस्तों कि मैं गिर रहा हूँ, मेरा रिजल्ट अच्छा नहीं आया। अब ईपीएस अर्निंग पर शेयर, बहुत सारे ट्रेडर्स क्या करते हैं दोस्तों, रिजल्ट समझ में नहीं आता है, ठीक है, सुनते हैं देखते हैं लेकिन समझ में नहीं आता है। ओरिजिनल कंडीशन यहाँ के पता चलती है कि दोस्तों ईपीएस से हम कंपेयर करेंगे तो उन्नीस रुपये तिरानवे पैसे का ईपीएस था सितंबर 2020 में, जून में था दोस्तों बीस रुपये चालीस पैसे का और अभी देखने को मिल रहा है चौबीस रुपये इक्कीस पैसे। तो बहुत सारे ट्रेडर्स इन्वेस्टर क्या करते हैं दोस्तों, जो ईपीएस को देख के कंपेयर करते हैं, ठीक है। तो ईपीएस देखने में भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल रहा होगा परफॉर्मेंस, चाहे क्वार्टर टू क्वार्टर कंपेयर करो चाहे ईयर टू ईयर कंपेयर करो। तो देखा जाए तो ओवरऑल बहुत अच्छे नंबर देखने को मिल रहे हैं, ओके ओके टाइप के देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो नंबर अच्छे लगे होंगे दोस्तों तो वीडियो को जरूर लाइक करेगा। अब चलिए छोटी सी फाइनेंशियल कंडीशन दिखाता हूँ कंपनी की। अब यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों मिड कैप आईटी कंपनी वैसे तो ये एनएससी बीएससी दोनों पे आपको लिस्टेड मिलेगी। मार्केट कैप देखिए बत्तीस हज़ार सात सौ उन्नीस करोड़ का है, पी अर्निंग रेशो बासठ का है, रिटर्न ऑन एम्प्लॉय देखिए, रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए, ठीक है, और फेस वैल्यू जो एक इंटरेस्टिंग है, और साथ में बावन बिक का है, बावन बिक का लो देखिए, मतलब बहुत अच्छा फिगर्स हमें देखने को मिल रहा है सभी चीज़ का। बाकी तो आप लोगों को तो पता ही कि रिजल्ट हमने देख के आया तो रिजल्ट के अनुमान के अकॉर्डिंग सभी चीज़ें अच्छी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं, ठीक है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्रमोटर्स दोस्तों लगभग चार लास्ट चार क्वार्टर्स से थोड़ा थोड़ा स्टॉक कम कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दोस्तों एफ आई आई को देखिए, एफ आई आई अपना जो स्टेक है ना, जो जून, जून 2019 में होल्ड करते थे ना, वही स्टेक अब फिर से होल्ड करना चालू कर रहे हैं। मतलब दोस्तों कंटिन्यूसली एफ आई आई भी अपना स्टेक बढ़ाते जा रहे हैं। गवर्नमेंट का पहले इसमें स्टेक हुआ करता था, लेकिन अभी गवर्नमेंट का इसमें स्टेक बिल्कुल भी नहीं देखने को मिल रहा है। तो देखा जाए शेयर होल्डिंग पैटर्न भी दोस्तों हमें बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। लेकिन आज स्टॉक के परफॉर्मेंस की बात करें तो धज्जियाँ उड़ गई है, कितने सवा छः परसेंट स्टॉक गिरा है रिजल्ट अच्छा पेश करने के बाद भी, ठीक है। अब यहाँ पर एक ये रीज़न हो सकता है या इसने अनुमान जो था मार्केट को कि इतना रिजल्ट आएगा, ठीक है, उस हिसाब से रिजल्ट नहीं अगर इसने पेश किया हो तो डेफिनेटली दोस्तों इसको औंधे मुँह गिरा दिया गया है। आप देख सकते हो प्रीवियस क्लोज क्या है, ठीक है, स्टॉक का ओपन क्या था आप देख सकते हो, हाई क्या है ये देख सकते हो, लो देख सकते हो क्या है, मतलब भारी भरकम गिरावट देखने को मिली है, ठीक है। यहाँ हम 5400 मान लें और यहाँ हम चार हज़ार सात सौ मान ले तो लगभग दोस्तों 700 पॉइंट की दोस्तों क्या गिरावट हमें देखने को मिल रही है, लो से हाई प्रीवियस क्लोज तक 700 पॉइंट की, इसको हम कंपेयर करते हैं तो वॉल्यूम की कंडीशन देखें तो ग्यारह लाख बावन हज़ार क्वांटिटी का वॉल्यूम है, बावन बिक का ही अभी हाल फिलहाल का ही बावन बिक का लो काफ़ी पुराना है, ठीक है। साथ में डिलीवरी पैटर्न की अगर मैं बात करता हूँ तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो इक्कीस परसेंट से ज़्यादा का डिलीवरी पैटर्न है। क्वांटिटी देखेंगे दो लाख पैंतालीस हज़ार क्वांटिटी देखने को मिल रही है। मतलब देखा जाए तो ओवरऑल दोस्तों परफॉर्मेंस बहुत अच्छा देखने को मिला है। किसका? कोफोर्ग लिमिटेड का। हम कोफोर्ग की बात कर रहे हैं दोस्तों। ये कोफोर्ग कंपनी मार्केट में अभी हाल फिलहाल में आई हुई है। पहले ये कंपनी दोस्तों क्या एनआईआईटी टेक्नोलॉजी के नाम से जानी जाती थी, ठीक है। अब उसको रीलिस्ट करवा के, मतलब मार्केट में रीलिस्ट करवा के कोफोर्ग के नाम से लॉन्च किया गया है, ठीक है। आप इसका रिटर्न ऑन पैटर्न देखेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मिड कैप IT company है, ठीक है। तो आप अपना इस पर फोकस कर सकते हो, अपना स्टडी कर सकते हो और अपनी वॉच लिस्ट में इस स्टॉक को जगह दे सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा अपडेट क्वार्टर सेकंड का नंबर, साथ में प्लस डिविडेंड। आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।